नमस्कार साथियों, मैं हूं जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak। साथियों, नरेंद्र मोदी जी Rajsthan के भीतर थे, जयपुर से दिल्ली पहुंचे ही कि Rajsthan से एक बहुत बड़ी खबर आ गई। अब बुरी खबर कहे या बड़ी खबर कहे, ये 2024 से पहले जब भारतीय जनता पार्टी पूरे देश भर में एक माहौल सेट करने में लगी है, एक नैरेटिव सेट करने में, अयोध्या के भीतर मेगा शो मेगा इवेंट जो भी कहे उसकी तैयारी हो रही है, उसी दौरान श्री गंगानगर के भीतर एक सीट है कर्णपुर, और वहीं से एक बड़ी खबर आती है, और कहे तो बुरी खबर कि मंत्री सुरेंद्र पाल सिंह टीटी चुनाव वहां हार गए। ये चुनाव कोई सामान्य सा साधारण सा चुनाव नहीं था, एक सीट का चुनाव था, लेकिन इसके महत्व को पूरे बातों को सुनने के बाद कुछ देर में आपको समझ में आ जाएगा कि इस सीट पे जो चुनाव हो रहा था उस चुनाव के भीतर Rajsthan ही नहीं बल्कि दिल्ली तक राजनीतिक चर्चाओं को, वो तमाम संवैधानिक जानकारों को जो है इस सीट के बारे में चर्चा करने के लिए मजबूर कर दिया था। दरअसल बात ये होती है कि आपको ध्यान होगा कि जब पर्ची वसुंधरा के पास थी, बगल में राजनाथ सिंह थे, पर्ची देख करके वसुंधरा चौंक गई थी सुन करके, क्योंकि उस पर्ची के भीतर मुख्यमंत्री पद के लिए भजन लाल शर्मा का नाम होता है। वसुंधरा को खुद भी यकीन नहीं होता था, हालांकि यकीन उन्होंने करना पड़ा। नरेंद्र मोदी जी की शाह की पर्ची होती है। 15 दिसंबर को भजन लाल शर्मा ने Rajsthan के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले लिया। अब 15 दिन करीब करीब लग गए मंत्रियों की लिस्ट तैयार करने में, नाम उसको फाइनलाइज करने में। दिल्ली और जयपुर दोनों ने पूरा दिमाग लगाया कि ऐसी सूची तैयार किया जाए मंत्रियों की जिसके भीतर जातीय संतुलन, क्षेत्रीय संतुलन, ये सब कुछ साध करके एक सोशल इंजीनियरिंग का एक ऐसा बेजोड़ तरीका, एक बेजोड़ आकार तैयार किया जाए जो 2024 के लोकसभा चुनाव में फिर से Rajsthan के भीतर भारतीय जनता पार्टी को क्लीन स्वीप दिला दे। 25 की 25 लोकसभा सीट जो है भाजपा को मिल जाए, वह भी वह परिस्थिति में जब हालिया विधानसभा चुनाव के भीतर भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर 115 सीटें जीती, 115 बहुमतें प्राप्त हुई, कांग्रेस उनहत्तर सिक्सटी नाइन सीटों पे सिमट के रह गया। तमाम सारे सवाल भी उठे, काफी सारे खबरें हुए, मशीन से लेकर के ईवीएम मशीन से लेकर के आयोग तक सब जगहों के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगे, लेकिन नतीजा तो फिर नतीजा था, रिजल्ट तो रिजल्ट होता है। उस परिणाम से उत्साहित भारतीय जनता पार्टी ने वसुंधरा राजे सिंधिया को दरकिनार कर दिया, किनारे लगा दिया। नरेंद्र मोदी जी और शाह की विश्वास के भीतर ऐसी भाजपा मदांग हुई कि Rajsthan के दफ्तर से वसुंधरा राजे सिंधिया के फोटो को ही बाहर कर दिया गया। वसुंधरा राजे सिंधिया मीटिंग के दौरान भी नहीं थे, जब पूरे Rajsthan की मीटिंग नरेंद्र मोदी जी ले रहे थे। विधायक भी थे, सांसद भी थे, पदाधिकारी भी उसमें शामिल थे, बस कौन वहां नहीं होता था, वसुंधरा राजे सिंधिया नहीं होते, Rajsthan की रानी साहिबा। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी के टॉलेस्ट नेता नेत्री वो नहीं थी।
उस बैठक में नहीं थी। 30 तारीख को जो मंत्रियों की लिस्ट, जो 15 दिन की कड़ी मशक्कत के बाद जो जातीय संतुलन, क्षेत्रीय संतुलन के आधार पर सोशल इंजीनियरिंग का पूरा एक कहते हैं ढांचा तैयार करके जिन मंत्रियों को चुना गया, उसमें एक मंत्री का नाम होता है सुरेंद्र पाल सिंह टीटी, जो चुनाव हारे, जिनकी आज चर्चाएं कर रहे हैं इस वीडियो में, वो सुरेंद्र पाल सिंह टीटी मंत्री बनाए गए, राज्य मंत्री स्वतंत्र। अब दिल्ली से जयपुर पूरी जगह राजनीति शुरू हो गई। क्या ऐसी परिस्थिति के भीतर किसी को मंत्री बनाया जा सकता है? अब परिस्थितियां क्या थी, इस पर भी थोड़ा चर्चा कर ले। दरअसल श्री गंगानगर जिले की करणपुर सीट के ऊपर जब Rajsthan की विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो वहां से गुरमीत सिंह कुन्नर कांग्रेस के प्रत्याशी थे। गुरमीत सिंह कुन्नर जो है वहां से वर्तमान में विधायक भी थे, तत्कालीन विधायक भी होते हैं और कांग्रेस के प्रत्याशी भी होते हैं। अब चुनावी प्रक्रिया शुरू हुई। चुनावी प्रक्रिया के दौरान ही गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन हो गया, उनकी मौत हो गई। उनके निधन के वजह के वजह से इस चुनाव को जो है रोका गया, स्थगित कर दिया गया। एक सौ निन्यानवे सीटों के ऊपर चुनाव हो गए। एक सौ पंद्रह भारतीय जनता पार्टी जीती, उनहत्तर कांग्रेस जीती। अब भारतीय जनता पार्टी को तमाम आरोपों प्रत्यारोपों के बीच, वसुंधरा के इग्नोरेंस के बीच, वसुंधरा का कोई अहमियत नहीं, कोई रोल नहीं, इस तरह के सोचे मोदी के नाम पे चुनाव जीत के Rajsthan के भीतर आए, सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल मोदी, और क्लीन स्वीप करेंगे लोकसभा के बीच, पच्चीसों Rajsthan के सीट जीतेंगे, उस पूरे कॉन्फिडेंस के भीतर सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को वहां पर प्रत्याशित घोषित किया गया। और कांग्रेस की सीट छीनने के लिए ही और तमाम सारी वहां पे, क्योंकि सिखों की नाराजगी चल रही थी वहां पे Rajsthan के भीतर, एक ऐसा बयान सामने आया था Rajsthan के चुनाव के दौरान योगी आदित्यनाथ के मंच से, जिस मंच के ऊपर योगी आदित्यनाथ पदासीन थे, मौजूद थे, उसको लेकर के वहां से शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी तक ने आपत्ति जता दी थी, सिख नाराज होते हुए थे। उस नाराजगी को शायद दूर करने के लिए ही सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को पहले प्रत्याशी बनाया गया करणपुर से, और फिर जाकर के बिना चुनाव जीते, बिना नतीजा परिणाम देखे 30 दिसंबर को उनको मंत्री पद की शपथें दिला दी। मंत्री बनने के बाद भारतीय जनता पार्टी का टेम्पो हाई था, यानी उत्साह काफी बढ़ा होता है। सुरेंद्र पाल सिंह टीटी भी डंके की चोट पे चुनाव जीतने का दावा ठोक रहे थे। अब कह रहे थे 36 कौम भाजपा के साथ है, सिख भाजपा के साथ है, सिखों के भीतर कोई नाराजगी भी नहीं रहेगी। लेकिन यहाँ से बड़े-बड़े संकेत मिल गए, बड़े-बड़े वादे होने लगे। ये चुनाव जैसे एक सीट का चुनाव नहीं था, बहुत बड़े यहाँ पे मैसेज आते हैं। इस पूरे संकेत के में, में ये होता है कि भाजपा सिखों के बीच इस समय अलोकप्रिय हो चुके हैं।
सिख भाजपा भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा होने के लिए भी तैयार नहीं होता। कुछ चुनिंदा नेताओं को जो है, जो सत्ताधारी दल के साथ बैठे हुए हैं, उनको छोड़कर आम मतदाता, आम लोग, आम जनता। इस चुनाव के दौरान गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे जो हैं, रुपिंदर सिंह कुन्नर को सुरेंद्र पाल सिंह टीटी के सामने चुनाव मैदान में उतारा गया था कांग्रेस की तरफ़। अब सोमवार को जो है मतगणना हुई, वोटिंग हुआ और मतगणना पूरी ही हुई थी। सबसे बड़ी खबर कि 12,570 वोटों से सुरेंद्र पाल सिंह टीटी जो है, यानी भजन लाल शर्मा सरकार के मंत्री, चुनाव हार गए। ये खबर जो है जैसे ही आई, अशोक गहलोत का चेहरा खिल उठा। भले अशोक गहलोत मुख्यमंत्री ना हो, अशोक गहलोत का चेहरा खिल उठता है। अशोक गहलोत ने तुरंत एक ट्वीट दे दिया और भारतीय जनता पार्टी के ऊपर तंज भी कस दिया। अब सरकार बनी, अब जरा आप सोचिए कि कुछ ही देर पहले सरकार बनी भजनलाल शर्मा की, अभी तो परफॉर्मेंस का पूरा आकलन भी अच्छे ढंग से नहीं किया जा सकता था कि लोग नाराज। अब भजनलाल शर्मा ने अभी तो काम के रूप में सिर्फ नाम ही बदल रहे। इंदिरा रसोई जो अशोक गहलोत सरकार, मतलब अशोक गहलोत सरकार की योजना होती है, वहां पर इंदिरा नाम हटा दिया गया। नाम हटाने के भीतर भारतीय जनता पार्टी वालों कहीं ने महारत हासिल कर रखे, एक्सपर्ट है वो, पूरे देश भर के अंदर थे। इंदिरा रसोई का नाम हटाया गया, अभी कोई काम भी नहीं किया कि काम का आकलन करके लोगों के भीतर नाराजगी उत्पन्न हो। दो तीन महीने, दो तीन चार महीने बाद जो है, जब Rajsthan के भीतर लोकसभा चुनाव के लिए मतदान होंगे, करीब करीब तीन महीने बाद, तो परिस्थितियां क्या होगी, सवाल ये उठता है। और ये संकेत जो है, जो करणपुर से निकलता है, वो संकेत दिल्ली दरबार तक आता है। नरेंद्र मोदी जी के पीछे पीछे चल करके संकेत आया, आगे आगे मोदी दिल्ली पहुंचे, पीछे से मैसेज। अब बुरी करारी हार हुई, करारी हार के बाद भारतीय जनता पार्टी एक कैंप में और घुसी और उस भारतीय जनता पार्टी के भीतर ही वो है वसुंधरा राजे का खेमा। वसुंधरा राजे के नजदीकी विधायक जो है, जिनको मंत्री तक नहीं बनाया गया, जिनको भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ वसुंधरा राजे के करीबी होने के कारण से सत्ता के भीतर भागीदारी यानी ताकत देने को तैयार नहीं हुई, यानी मंत्री पद देने को तैयार नहीं हुई। कालीचरण सराफ जैसे नेता जो खुल करके बैटिंग कर रहे होते हैं वसुंधरा राजे सिंधिया को मुख्यमंत्री बनाने के लिए, उनको मंत्री नहीं बनाया गया।
तो पूरे इस खेमे में भी खुशी होती है। खुशी की एक वजह और होती है कि वसुंधरा राजे सिंधिया महारानी, जिनको बिल्कुल भी मुख्यमंत्री पद से पहले हटाया गया, उन्हें किनारा लगाया गया, मुख्यमंत्री पद से किनारा लगा दिया, ठीक है आप एक नए नेता को आगे बढ़ाए, लेकिन ठीक उसके बाद वसुंधरा राजे सिंधिया जैसे नेता के साथ, नेत्री के साथ बार बार अपमानजनक व्यवहार करना, नरेंद्र मोदी जी की Rajsthan यात्रा से तुरंत ठीक पहले दो दशकों के बाद, 20 वर्षों के बाद भारतीय जनता पार्टी के राज्य के कार्यालय से, Rajsthan वाले दफ्तर से, भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर से वसुंधरा राजे के फोटो हर जगह से हटा दिया गया। और अभी फोटो हटाए हुए जो दो तीन दिन भी नहीं बीते कि भारतीय जनता पार्टी को इतना करारी हार मिली कि वसुंधरा राजे सिंधिया खेमे में इस समय कम से कम आत्मसंतुष्टि का भाव तो नजर तो आ रहा है। और ये इशारा जो है 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए भी, कि 2024 के लोकसभा चुनाव में जो एक समीकरण बन रहा है उस पर कुछ और बात करेंगे। तब तक देखते रहिए। जय हिंद।